दोस्तों कैसे हैं आप लोग? दोस्तों मैंने एक वीडियो में Samsung Galaxy J eight दो हज़ार अठारह स्मार्टफोन को खरीदने के कुछ रीज़न के बारे में बताया था, लेकिन इस फ़ोन के कुछ ऐसे फीचर्स हैं जिसे सुनने के बाद आप शायद इस फ़ोन को परचेज ना करें। तो आज मैं आपको दो ऐसे रीज़न के बारे में बताऊंगा जिसके कारण आपको ये फ़ोन लेना नहीं चाहिए। पहला रीज़न है इसका डिस्प्ले। दोस्तों इस फ़ोन का कीमत है अठारह हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये और आपको इस प्राइस में एच डी प्लस का डिस्प्ले ऑफर किया जा रहा है। वैसे ये डिस्प्ले सुपर एमोलेड होने के कारण अच्छा दिखता है, फिर भी इतने प्राइस में सैमसंग को फुल एच डी प्लस का डिस्प्ले देना चाहिए था। दूसरा रीज़न है इसका प्रोसेसर। दोस्तों सैमसंग ने इस फ़ोन को अच्छे से चलाने के लिए Snapdragon four fifty octa core processor दिया है। अब ये प्रोसेसर इतना भी पावरफुल नहीं है कि स्नैपड्रैगन के six twenty five, six thirty six processor को टक्कर दे पाए। एटलीस्ट सैमसंग को सिक्स ट्वेंटी फाइव चिपसेट देना चाहिए था। समय के साथ साथ आपको Galaxy J eight दो हज़ार अठारह में काफ़ी लैग देखने को मिल सकता है। ना जाने सैमसंग क्या सोच के इतना ज़्यादा प्राइस रखता है अपनी सभी डिवाइसेस का। ओवरऑल दोस्तों नया Galaxy J eight दो हज़ार अठारह एक बढ़िया फ़ोन है। अगर सैमसंग प्रोसेसर और डिस्प्ले के ऊपर ज़्यादा ध्यान देता तो दोस्तों ये एक किलर फ़ोन हो सकता था, क्योंकि मार्केट में ऐसे बहुत से फ़ोन हैं जो आपको इससे कम दाम में अच्छे फीचर्स दे रहे हैं। तो अभी के लिए बस इतना ही दोस्तों। ऐसे वीडियोस फ्यूचर में देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक और शेयर करना तो बिल्कुल ना भूलिए। Thank you so much for watching.